करने वाले काविल कंपाउंड के कोश्चेन सोलुशन ठीक है तो आपके सामने आपका पहला कोश्चेन को सिंपल सा यह दे रखा है क्या दे रखा विटा तू आयसोमर की टॉन यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर अगर आपके पास मिठाल ग्रूप अवेलेबल है तो हम इसको बना सकते हैं ओके विथ ची यानि इसमें से एक देगा यहलो पिपिटी और एक नहीं देगा तो इसका मतलब यह से यह आंसर हो गया ऑप्शन अबर भी सोडियम बाई सल्फाइट याद करो सोडियम बाई सल्फाइट बल्की ग्रूप होता है और बल्की ग्रूप प्रीफर ओल्वेज द पर अगर इथाल ओप्शन अवेलेबल है तो यह इथाल के साथ टेस्ट देने वाला नहीं यानि एक से वाई क्रिष्चल नहीं मिलेगा और सेकंड वाई क्रिष्चल मिलेगा नसे दोनों के दोनों रियक्षन करेंगे साइनो हाइडिन बनाएंगे तो भाई यह इस से कोई आतलो होता है हाँ और एक ना तो अवरोल हमारा अंसर क्या आना चीये आगरा एंड बॉमबे यह देखी बेटा, है जो कोश्चन लिखा हुआ है, optically inactive alcohol, फिखली condition पर ध्यान दिया जाए, क्या लिखा हुआ हुआ है? optically inactive carbon compound, while reduction of A by nickel to produce optically active compound, इधर optically inactive से क्या बननाँ चेए, पर जब nickel अच्टी रिप्रोडक्शन करोगे, तो क्या बनना चाहिए, optically active, पहला example क्या लिका है, hex true in one all, तो यह आपका hex हो गया, यह आपका one two in और यह आपका one all हो गया, अब बताओ, जब आप इससे से reaction करोगे, तो हमको अच्छी तरह से पता है, कि यहाँ पर क्या बन जाएगा, CHO, और जब हम बोला जाएगा, इसके उपर nickel issue से reduction करने पार, तो इस समय कहानी वैसे सेट है, विकोज, यह option क्या हो रहा है, inactive हो रहा है, तो option नमबर एक, उसने साफ लिया है, reduction करने पर क्या होन होगे थे, क्या लिखा बेटा, hex 3 in to all, तो यह आपका option हो गया, यह आपका हो गया, 123 hex 3 in to all, अब बताओ, जब आप ml2 से reaction करोगे, तो yes पर यह पहले से active हो, शर्ट क्या बोला था, optically inactive होना चाहिए, तो practically यह भी गड़ बड़ा क्योंकि यह आपका active option आ रहा है, नमबर 3 की बात कर लोगे, क्या लिखा बेटा, 2 methyl pank 2 in 1 all, इसका मतलब यह हो गया, आपका pank 2 in 1 all, और यह कौन है बेटा, 2 methyl, this is a theme, now, अब आपको समझ महा रहा है कि वह इस काहनी के अंदर वो बोल रहा है, amritus oxidation करना है, तो बहिया, जब आप इसकी reaction amritus करा होगे, तो officially यह आपके प इससे करा होगे, नीकल स्टू से करा होगे, तो अभी यह श्यार्ट जियाईशो कर रहा था, ध्यान से देखो, जब reduction करोगे, तो यह आपका स्टू होचेगा, यह चोट लगी धर दुआ, वहाँ कारिल सेंटर बनाए, वो optically active हो गया, यानि एक इन एक अक्टिव, एक और यह सही हो जाएगा, चलेगा C option, अगला एक्जामपल है, थ्री मिथाल, पैंग टू, इन, वन, ओल, यह आपका देली option, क्या लिखाए बिटा, पैंग टू, इन, वन, ओल, तो यह आपका 1 और यह आपका 2 होगे, और क्या लिखाए, 1, 2, 3 वाला सेंब कंसेट, अगर आप इ की reaction, नीकल विथ, S2 से करोगे, तो बेटा, फिर यह क्या हो जाएगा, बोलो, कार सेंट उने से active, यह नी, पका आप कहां से देली आएगा, कुल मिला की diagram बनाओ, M2 कर दे रखा है, तो एलाली का oxygen करो, और नीकल S2 दे रखा, तो पाई बोन को नमस्ते करो, शर्त रखी, एक अगला देखिएगा वेटा, यह जो कोश्णा के सामने वेले बले, consider a structure something, उस दे रखा, पूछा यह एलकोल बनाने का, इस अलकोल बनाने का, तो भया सारा ग्रूप है, इसके ओपर ध्यान दिया जाए, यह I think C2H5 होगा, इसके ओपर ध्यान दिया जाए, कि सके थू यह बन जो ग्रूप दिये गए, carbon constant होता है, उसका concept लगाओ, यहाँ देखो, फिनायले, इथायले और मिथायले, यानि यह भी सही चलेगा, पर जब इसकी बारे में बात करोगे, तो पंगा है, फिनायले और इथायले, इसमें कोन मिस हो रहा है, मिथायल नहीं दे रखा, तो पक्क में चाहिए, वैसे इलकाल की reaction करनी है, अगर आपको मिथायल, फिनाल, इलकायल चाहिए, इथायल चाहिए, तो जो भी option दे रहे हैं, बस वही carbon दिखने चाहिए, बाकी मत देखू, simple, देखी बटा, इस question के अंदर थोड़ी सी sequence से आपके सामने, correct option दिया गया है, यह आपका है, यह आपका है, है एलडोल कंडनसेशन, तो जब एलडोल करोगे, तो बेटा, आपके पास में यहाँ पर यह option आना चाहिए, आगे जो दिया हूँ, वह होए, आयोडो फॉर्म टेश्ट, आयोडो फॉर्म टेश्ट में जानते हैं, कि जहाँ पे मिठाहले, वहाँ पर क्या आना ची, okay, प्लस क्या बना ची, CHI 3, और 6 AG से जब रीक्षन करते हैं, तो आपको यहाँ क्या मिलना ची, terminal alkyne, यानी, छोटी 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 information को मिला ताक एक पूरी सिक्वेंस एड कर दी गई ना क्या पूचा एक T is the homologous of X विटा ये और ये पक्का homologous है because इसमें दो carbon है इसमें तीन carbon है तो perfect answer आएगा R is sodium salt of this ये आपका R option ये देखो sodium salt of this ये ये option बन रहा है पाइब और एलकीन के साथ product क्या करता है resonance तो वही वाली feeling यहां भी आईगी अगला लिका P can produce S with any way P can produce मतलब ये can produce S इससे हम क्या सिदे S बना सकते यास जब हम इसकी reaction iodine और एन्योस से करेंगे तो iodine form test देंगे तो अपने आप आपको पता है एक option क्या बनेगा एक option बनेगा ओके एक option क्या बनेगा और एक option क्या बनेगा iodine form ये इस भी सही बात हो जाए ना और इस sodium salt of this यहां पर location देखो एलकीन के बाद इस जगा पर मिठाल केटो है तो पेटा जो भी oxygen होगा वो इस side होना चाहिए इधर दो मिठाल तो आने ही चाहिए ऐसा option तो होई नहीं सकता यानि अनकंफर्म आपका अंसर क्या रहा है ABC देखो इस कोशिना theme क्या है पहले कूर्चिरोव किया आपके पास में एलडोल बनेगा फिर आइडोफों किया तो सीओ सेटी कोटा के ओके कर दिया फिर जो साथ में CHIH3 बना उसके साथ उसने कर रहा है एक तरीके से एजी के साथ में Elimination Reaction जिसका फंडा होता है कि तीन तीन आयोडिन होते हैं एजी के साथ रिवाल्व करके रिमूव होते हों फुल में लाके हम पर इलकाइन बनती तो सिंपल तीन चाह को मिलाके एक पॉफेक्ट कोशन बनाया गया आपका अंसर क्या आया A, B, C आपको पहले पता होना चाहिए को मन नेंद्र के को मन नेंप पता होने चाहिए जैसे पहला एक्जांपल क्या है Acetaldehyde तो हम जानते है यस Acetaldehyde लिया हुआ है अगर आपने अलफा-H यूज किया तो अफकोर्स ये भाई आराम से क्या बन सकता है बोलो CH2, CHO और ये अपने जैसे किसी के साथ भी reaction करेगा तो LDL दे सकता है पर जब आप option number B पे आओगे तो B वाले के पास अलफा-H hydrozone नहीं है तो ये LDL नहीं दे सकता यानि हमारा answer Bombay आना चाहिए अगला एक्जांपल Fivaldehyde इससे एक tertiary वाला एक्जांपल याद करो इसके पास भी अलफा-H hydrozone नहीं है तो भाईया ये भी टेस्ट नहीं दे सकता option daily की बात करते हैं common name इस question का issue हो सकता है common name क्या लिखा बिटा Crotone LDHight तो ये आपका option हो गया CH3 CHCHO ध्यान से देखो अगर OH available है तो हम इधर से ये भी तो एलकीन का एलफा है ना इसका मतलब हम इसको एलफा के रुप में यूज़ कर सकते हैं बात समझ मागे वगर ये एलकीन available है तो भाईया अगला कोई भी दूसा compound लेके हम इस से एलड तो आपका अंसर B और C आना चाहिए और पूस्ता एलडोल दिया तो आपका अंसर आगरा और देली आना चाहिए तो समझ माया अभी क्या answer आएगा question case आपसे not पूछा है तो B and C देखिए बेटा कावली कंपाउं को यह question available है stability of hydrate of carbon compound depends on इस्टेव डाइस इस थीम ऑफ जेमिनल डाइस यह तो थेोर्डिकल कोश्चन जबकि इसके अंदर options आने चाहिए तो प्रैक्टिकली स्टेब्री ऑफ आइस्टेंड इस ко करते हो स बैटा इसका जबता है जैसे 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 शञरिक और बरती जाती है water का जुड़ना आपके लिए मुश्किल होता जाएगा क्योंकि Geminal Diol तभी बनता है जब आप ले सिश्चेडी को चुन्न मुन्नो जादा बल्के होने पर नहीं बनता तो ये तो सही option हो जाएगा Now, presence of minus i group of Geminal Carbon या सही बात है हमने सुन रखा है, समझ रखा है जितने जादा minus i group होते हैं यादा रहा है जितने जादा minus i group इसका नामे chloral उतना positive का magnitude बढ़ता जाएगा और positive बढ़ेगा तो water जल्दी attack करेगा ये भी perfect answer देगा अगला, Intramical Hydro-Monding यास एक concept पड़ाया था आपने Neen Hydrant के नाम से याद करो और Neen Hydrant में ये फंडा याद कर सकते हैं कि जब Neen Hydrant बनता है तो हम आसानी से hydrozone bonding करके सिस्टम को stable कर सकते हैं अगला एंगल स्टेंड इंकावल कंपाउंड यास, एंगल स्टेंड क्यों है famous example is cyclopropanone जिसका bond angle याद करो किता होता है 120 होता है तो practically हमारे पास में हमारे पास में 120 degree angle अवेलेबल होगा तो हम यहाँ पे यह कर सकते हैं कि यह जो 120 degree दे रखा है आप जो water से reaction करके इसको normalize करोगे तो बेटा इस समय आपका angle हो जाएगा 109 तो आपने एक तरीके से उसका strand कम कर दिया 129 कर दिया कुल मिला कि इस question का जो थी में होई है कौन कौन से compound है जिनका geminal dial stable होता है इनका geminal dial stable होता है तो उतना का sequence देखना है इनोंने क्या इस question के अंदर लेंग्वेज के रूप में लिख दिया साइकलो पर नौन लिख एंगल स्टेंड कम कर दिया hidden morning की जगा hidden morning की जगा minus a की जगा chloral की जगा minus i word use कर लिया समझ नो में बात को मतलब उन्होंने सबके रीजन पर question पुटब किया तो आपका सिंपल सांसर ए बी सी डी बाई बाई देखिए विजे तो फोलिंग के एंडी यूज फोर दे प्रोटेक्टियों कावल कंपांग को प्रोटेक्टिक करने का सही मतलब ही होता है कि जैसे आपके पास पहला एक्जांपल एक ग्लाइकोल चुभी कोशन शॉक करें सिदे याद करो मीडियम सेडी के इसमें से वाटर को बहां निकाल ये ताकि ये अपने आपको क्या बना सके बोलो एसी कल ताकि इस पर फ्यूचर में लीतियम एम हाइड्राइड या किसी प्रकार की रियक्शन नहीं करते हैं अगला एक्जांपल कोई बात नहीं उससे क्या फ्रक पड़ रहा है कुछ लोगों के दिमाग में क्या सेटी की सर जो एक्जांपल क्लास में लिया वही बेटा कोई भी चलेगा वाइंटू होने की जगह अगर आप वन थ्री भी बनाओगे तो उससे क्या फ्रक पड़ रहा है बन तो एक तरीके से एथर टाइप ही रहा है ना अगर इसकी जगह आप A बना लिया B बना लिया C बना लिया अब कोई बोले सर सलफर आ गया तो भाई तू क्यों खून जला कर आया कोई फरक नहीं पड़ता कैसे भी करके तूम एक तरीके से उस कहानी को इस तरह से कनवर्ड कर लो कि वह जेमीनल एथर टाइप में कनवर्ट हो जाए ताक कि नॉमल कंडिशन में उन पर रियक्षान ना हो सकें अच्छा सीच चुछ इसमें तो भाई एस है बी सही है दी लोचा कर रहा है क्योंकि आदा तो एलकॉल है आदे में एलकॉल ही नहीं तो लोकिंग करोगे कैसे खुद के साथ तो लोकिंग कर नहीं पाओगे और बायचांस खुद से लोकिंग कर भी दी तो आपका एक ब्रूप अभी भी अवेलेबल है जो रियक्षन के लिए पार से विंग को open करने में help करेगा तो practically तो गढ़ बढ़ कर रहे हो इससे answer नहीं हा सकता तो कुल मिला के से मतलब पता है क्या है locking या protecting करने का मतलब क्या होता पता है आप उसको किसी तरीके से से भी एसिटल या थायो एसिटल में convert कर दीजे आइधर बाइवन टू आइधर बाइवन थ्री सिंपल यह बहुत ही अच्छा कोश्चिन है अबाउट दा लेवल का कोश्चिन है अबाउट दर वन्फ एडिशन के उपार क्या पुछा है फोलेंग इस एक्जांपल वन्फ होता है और वाट अबाउट दो सौफ निकलोफार फेला आभिया सिखिए कि गगनाड और लीथियम अलूमिनियम हाइड्राइड यह हार नुकलोफार के लाते हैं मतलब इनका पॉलिटी पावर जादा होता है कि इनके पचार देंसिटी जादा और जितने भी डिजोने सिश है कार्बन है तो कार्बन की पॉलिटी के रेस्पेक्टिवली हम प्रिफ्रेंस हमेशा इस पार्ड को देंगे मतलब यह कि साइनाड इलकीन पर टेक करेगा यहां बनेगा साइनाड का सोई सी एच का माइन जो की फ्यूचर में क्या करेगा रिजोनेंस करेगा देक्स वन इससे पड़ा वाइंग तू टू थी फॉर दैक से बन फो एडिशन पर लखी लिए उप्षिन के रूपे ध्यान रगना ध्यूट फे इन रिजोनेंस आइचिक दैक शुट वी इन रिजोनेंस तो जब आप रिजोनेंस की बात करोगे तो आप धियान रगना टॉटोमर वा पर आएगी सर edition तो वंटू ही वा तो process 14 थी पर result one two पर आया ऐसा बोलने का अब आपको परता है यह तो hard nicolol file है यह तो अलकीं पे take की नहीं करेगा ठीक है तो फिर वो यहां take करेगा और यहां take करेगा तो अलकीं को आप दिश्चर्ब नहीं कर रहे हो तो बेटा इस इस थीम फ्वाइं टो एडिशान इस थीम ओफ वन फॉर एडिशन अगर ये काम यह निन थो पहले यहां टेक क्या जब यहां टेक्ट सफ निकलोफाल दो-दो CO के बीच में माइनस है तो soft है, soft कहां टेक करता है alkene के उपर, क्याने का मतलब यह कि आपका जो जखीरा अवेलेबल है ketone अपनी जगह पे, माइनस अपनी जगह पे और आपने actually इस जगह पे यह जखीरा जोड़ा है यह आपका कहलाएगा अब alkene पे टेक, वास्तों में nucleo addition, फिर वही बात होगी कि resonance के बाद पहले ओपर एच जाएगा, तो वो उपर ओला केस हो जाएगा, 1, 4 वाला हो जाएगा फिर resonance के बाद, totomer के बाद जब नॉर्मल होगा, तब वो 1, 2 कहलाएगा पर addition का process 1, 4 हो जाएगा सें पेटा नहीं, ये example base लिया तो पक्का माइनस बनेगा अब माइनस कहाँ टेक करें, सैनेट पर टेक नहीं करेंगा वो कहाँ टेक करेंगा, वो अलकीन पर टेक करेंगा उसने मेंशन करा, इलकीन पर टेक किया ना बेटा ये आपका CS2 हो जाएगा तो जब elkeen पर टेक करोगे तो elkeen का एडिशन काउंट होगा thanks thy students, that's the theme of of actually one for edition का स्ही मतलब है जो elkeen पर nucleophilic edition दे किस पर? elkeen पर nucleophilic edition जबकि elkeen के ओपर क्या होता है? markonic off होता है, electrophilic edition होता है तो आप asap polar bonus, LDA ketone पर करके उसके existing elkeen पर टेक करो तो उसको हम बोलते हैं वन फोर एडिशन एल्डोल में फ्यूटर में आप यह वर्ड पड़ोगे माइकल डिशन के नाम से ठीक है सिंपसा फंडा था अच्छा रेंज है पॉफेक्ट लेवल ओफ दो कोश्चन ठीक है अच्छी हाई रेंज का लखीली अभी तक जेहीं ने इत नुकलोफायल अवेलेबल होते हैं तो सिदे वन एलकीन के पास वाले तो एलकीन के साथ अगर पॉलर बाउंड है एलकीन पर टेक करो और बोल दो एक से वन फोर एडिशन या नुकलोफिलिक एडिशन ओन एलकीं ठीक है बाइबाइ अगले यह जो कोश्चन के साम देवरे पॉलेंग कंपार्ण विल फॉर्म इस्टेबल है मिकीटल तो पिटा स्टेबल है मिकीटल का मतलब रियक्शन करें यह तो खोदी की टोन है इसमें इंटर बनी भी पा रहा इस चेवल कप बनेगा जब तुम साइकलाइजेशन को लाइक इंट्रा मुले करें टेक करो याद क करते हो तो आप यहां पर बना सकते हो वा इप मेंबर लिंग ऑप्षन यहां ओएच यहां सीसरी इसटी फॉर्मेशन अगर यही कंसे यहां लगा ओगे तो यह आपका हो गया स्टीएस्ट अच्छोष को ठेश तो आप किसी भी मेंग प्रुदिक काहानी से यहां टेख और प्रियेट कर सको इस तुके से ले वसित फ्रमेशन यहां ओ है यहां टेक्कुल मिलाकर जब करते हो तो एस पर लोते कि आप अपना सल्फीश हे स्रीया रिडeo सब्स. सुबूर्ड तो इस्टेबल बनाएगा तो इस्टेबल वह होगा जो इपको डिंग में करें और अपंटेन से बूल नहीं हो सकते हो इस कोशन सही मतलब है जितना सरफीस हरी रहां करोगे उत्ता वोटर में है सोल्यूबल होगे तो आप स्टेवल हो जाओगे सिंपल सा अंसर भी सीडी अगला कोश्चिन आपके सामने हैं मिक्ट्र पी एस हो से से स्टेट विद एनियोज दिन कैनेजा और रेक्शन इस कहानी का जो बेसी फंडा है कि अगर मिक्ट्र ऑफ कैनेजार हो हमने कंसे पड़ हो तो हमें पता है लेस चेरी के इस पे में पहले नुकलोफ्रीक एडिशन करूंगा इसका मतलम में इसको बनाओंगा ओ माइनस ओच समझ मैं इतनी सी बात फिर जब यह माइनस बनेगा तो इस से इसको अवेलेबल करवाओंगा ताकि इस वाले का क्या हो जाए बोलो ऑक्सि का करते हैं और मरिक्शन करते हैं और मौरिक्शन करते हैं सबसाओंडा ओके पउए देखिए गट्ट आपके सामने दे रखा है कंसे पोलिंग कंपाउंड किटोन दे रखा है सनाड दे रखा है पका सब्सक्राइब करोगे तो आपके पास यहां पूना आगा वेच यहां पर को नागा सी आगे लिखा हुआ इसने एस्ट्रोस फोर वित वॉटर रही डालूट अब दायुट इस सब्सक्राइब का मतलब अपने आप एवन करोगे तो आपके पास यहां एक्षिंग करी तो हमें पता वॉटर से सब्सक्राइब का हाइड्रो लिसिस होतार आप कहां से सिंपल आ जाएगा इससे रिजोनेंस इस्टेबल ऐसे तो पहला उप्षान है एसने सिल्वित इस्ट् पूचा शाद आपसे मेजर प्रड़क्ट भी है तो हम सिधे बी की बात करेंगे गौट दो पॉइंट तो सिर्वा सब्सक्राइब की रूपे रही नहीं सकता उसका फर्दर हाइड्रो लिसिस होगा और चुकि एन पर है जुड़ेगा पॉलिटिक डेट होगी अपने आपक अऊःकि आप ध्यान से देखो आपके पास एक पोलर बॉन दिख रहा होगा जिसके पास H-ह आपके पास ओ है जिसससे आपने क्या किया बोलो यहां पर acid base, acid base किया तो आपके पास यहाँ minus बनेगा और यह जो minus बनेगा वो CH2O पे निकलोफिलिक addition करेगा तो आपके पास यहाँ क्या बना? CH2OH और यहाँ क्या बना? NO2 लेक्स थीम आफ एलफा बीटा इसे बीटा हाइड़ोक्सी बीटा हाइड़ोक्सी नाइटर नहीं हो सकता यह रहा लकी ली जिस कारबन पर अन्सर आएगा अच्छा कुछ अर्गिमेंट करेंगे क्यों आम यह एलकीन बना दे प्रैक्टिली एलकीन नहीं बन पाएगी रिजान इस कारबन पर दूसरा ही नहीं है तो एल्डोल कंडेंसेशन जैसा नाइट्र कंडेंसेशन पॉसिबाल नहीं है तो सिंपल सा अंसर कुछ लोग सोचेगे इपॉक्साड बनने के लिए यह अटेक करके किसी लिविंग रूप को हटाऊ तो एपॉक्साड बनाऊ ना विनोवर्यवल एनुडूसर बैट लिविंग रूप और ओच में ही बैड है वह आसे निकलने को त्यार नहीं है तो प्रैक्टिकली एपॉक्साड वाला तो फोकर्ट में माहुल बनाने के लिए दिया गया क्या आगे क्यों रहा है काईसे आओगे कन लगता हूंप कि दोनों और ओक को हटा दो गोता को और ऐपक शूक्षन पर हो गया आपके पास compound क्या होना चाहिए कि टॉन प्लस इसके पास क्या होना चाहिए CH3 CH2 MGBR इसका मतलब जहां से शुरू किया था वही compound इस question की जो beautifulness है वो यह एकी product ही reactant है पर जिस्तर से dependent होता लोग विश्वास नहीं करते कि एसा कैसे हो सकता है कि answer ही question हो जो कि कभी कभी हम ऐसा game खेलते हैं तो should be sincere with the concept बहुत सिंपता पंडा को दिमांग नहीं लगाना है सिंपता अटेकर करके नमस्ते कर दो थैक्स और अहला question के सामने अविलेबल एक concentrate क्योश दिया हुआ हुआ है दो दो डाय कि टोन दे रहे हैं आपको याद हो तो इस यहां क्या बनाना पड़ेगा इधर न जाके इधर जाएगी तो आपके पास यहां क्या जाएगा ओ माइनस और यहां बन जाएगा COH बाद में आप acid waste करवा के इसे नूटलाइज करना को मिला के जो six value of five होगी और officially हमारे पास में एक carbon पर OH और एक पर COH यानि एक से simple alpha hydroxy acid बनना चाहिए तो जो आचार option दे रखे हैं उसको देखे लग रहा है कि this is your answer क्योंकि हमें यह फंडा ध्यान रखना है यह कैनिजार करते हैं यह हम एलकाइल शिफ्ट करते हैं इतना सब्ग्रेड है वही कीटो कीटो है वही नुकलोफिक एडिशन बस हाइड़ शिफ्टिंग की जगा एलकाइल शिफ्टिंग अच्छा कुछ बोलेंगे 65 driving force है न भाई तो क्या प्रब्लम है ठीक है अब पहला सिकोष्य को देखे लग रहा है तो कर दो एपी बड़ है और इसका मतलब यहां आएगा सी यह यह आएगा सी यह यह आएगा यह आनि आपन ए तक पहुझ गया पूरे का रिड़क्शन पूरे का और पूरे का और ऑक्सिब्ल पूसिबल नहीं है क्योंकि हम बहु यह आपके पास यह अगर कोई चाहें तो तीन कार्बन का अगर कोई चाहें तो तीन कार्बन का या तो यह होगा पर यह होगा तो एक्टीव होगा इसका मतलब ओए जैसा बनाओ जो इन एक्टीव हो तो बटा उसकी किया लिए दिमागी मतलगा वाली किश्नर का मतलब अब हम नहीं रहे अब हम हम वहीं से कुछ और बण हैं तो इसका मतलब यह यह आपने अपना आपको मिधाल जो कीटो था उसको सी एश्चू में कर दिया आगे लिए हाइड़ोलिस मतलब छोड़ चार के सारे लपड़े हमने अपनी कहानी को नॉर्मल कनवर्ड किया तो आपके पास में यह बन जाएगा यह तो आपका ऑप्शन हो गया यह बन गया सी एचो और यह आपका सी एश्चू अगला जी एग्जामपल है उसमली का सी एचो एक्सेज में वैसे थोगा सा हीट होता तो अच्छा ऑप्शन मिलता अब जब एक्स अगर अभी भी सी एचो अवेलेबल है तो भाई आप ओएज का टेक करो इसका करो ऑक्सिडेशन और इस वाले का क्या करोगे भाई रिडक्शन लेक्शन कोशन में एक अप्शेज मिस किया है वो होता ऑक्सिडेशन ताकि यह हुआ तीन वाला डिडक्शन पॉफेक्ट मैं यह समझाना चाह रहा हूँ बच्चों कि जहां सी एचो दे रखा था वहाँ पे आप एक तरीके से पहले लॉकिंग कर दीजिए लॉकिंग कर दिया तो आपके पास यहां सी ओ आएगा और यह आपने अल्री लॉक कर रखा है उसके बाद क्या है बोलो वाल किशनर वाल क वैसे थे वैसे के वैसे फिर आपने इसका क्या किया हाइड्रोलिसिस यानि कुल मिला के से सी एचो बना दिया फिर आपने दो बार ओएच माइनस से दो बार से रियक्शन करी यह रास्ता क्या कहलाएगा दो बार एलडोल दो बार एलडोल किया तो आप क्या करोगे यहां सी पर आपके पास फिर से एस एच अवेलेबल है फिर से ओच माइनस पर अपकी बार केनी जारो करोगे और केनी जारो का मतलब होता है एक का ओक्सिडेशन एक का रिडक्शन तो एक का एसी ओके बन गया और बाकी जखीरे को छोड़के अप उन्हें यहां सब जगह क्या बना दि से किया उसके बाद में हमने अलफा पर दो बार एलडोल किया उसके बाद एक बार केनी जारो किया तब जाके हम इस कहानी में आए हैं इत्थे तब जाके हमारान से बंबे आएगा ठीक है बहुत ही अच्छा कोश्चन है पर्फेक्ट लेवल ओके बाई-बाई-बाई- यहां आना चाहिए याद करो एमाइड का अंसर क्या आता है तो हम जानते एमाइड का अंसर इस कहानी में आता है एमीन तो यह आपने एमीन बना दिया एक तरिके से एक दो तीन ठीक है फिर आपने एने टू एस से लिया तो यह आपका हुआ डाई-एजोटाइजेशन पर इसमें यह निक्ने से जब एंग्टू बाहा निकलेगी तो केटान बनेगा और केटान होगा तो शिफ्ट होगा और बच्ची गलती कर रहे हैं शिफ्ट होगा तो आपको यह फोल में यह मिलेगा न विटा इस से आपकें सर ए तो आए गए आएगा अच्छा बी ओप्षान जब गनार से टेक करोगे तो पहले वह निकलेगा गिरिणार से करो तो यह बाहर निकलेगा इसका मतलब अपून के पास यहां और यहां पर दो बार सी स्थरी आएगा तो यह भी आंसर आशाएगा आप जब तुम में यहां टेक करोगे तो भाई एक मीथाल के साथ दो मीथाल ओड जोड़ जाएंगे आपके पास यह पंगाले लिया आपको सिंबल वंडा दिया है पहला कोश्चन जो ऑप्शन दिया हुआ है उसमें सिंपल एमीन बनाओगे डारेशन करोगे एंग्टू निकलने पर केटान बनता केटान शिफ्ट होता यह गलती करने से आप फसरे हो शायद सेकेंड वाला एल्ड वाला गुरूप भी हो है तो हमेशा टोरी वाला पार्ट ब भी करया जा सकता था क्वेश्चन तो यह आंसरी इस अबाउट ए बी सी ओके तो आप कहां से आना चाहिए इस कानी में आगरा आप ओंबे कलकेटा देखिए सिंपल सा में दर फोलिंग दे रखा है पी एस यह दे रखा तो स्या इस तो यह आपको वैसी देखिए कहनी जारों के लाएगा यह ओप्शन देखिए समझ दो कि दिख से आप सिंपल एल्डोल कर अंसेशन की प्रोड़क्ट रिजोनेंस कर रहा है उसके बाद इस सिंपल पहचान कौन जे मेंस का परफेक्ट लेवल इवन एडवांस में भी कुश्चिन है इस बार तो सिंपल सा फंडा है कि अल्डोल दिया प्रोडरीजोनेंस की बात करो के निजारो दिया एक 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 रिदक्शन की बात करो बेंजालिक एसीड का मतलब वही एलफाइड सी एसिड की बात करो सोडा लाइम तो जानते ही हो सीओ टू अटा और एच चिपका लेकिशन करोगे तो याद करो यहां से सिंपल यह से वाटर बार निकालते हो एसा होने पर बेटा आपके पास कोबनेम का इसी हो सकता एक से वन डिग्री इमीन और हमें पता है वन डिग्र कोब़ी इमीन होते ही इमीन यह और शिफ्ट बेस भी है लेसे पॉमन फंड़ा यह पर यहां पर क्यो है साथ में तो आए थिंग यहां से भी आप वाटर बहार निकाल सकते हो आपका आंसर वन डिग्र एमीन और शिफ्ट बेस के नाम पर आना चाहिए तो प्रैक्टिकली इ आपके पास में यह option आना चाहिए बाउट द वन्डिरी एमीन या या शिफ्ट बेस तो दोनों का अंसर ही QS QS आएगा और यह जो option है तो समझ में लग रहा है कि यह पक्का क्या है बोलो यह बहुत fundamental question है कि अगर आपके पास कोई भी ग्रूप available है और आप गलती से किसी भी वन्डिरी एमीन के रूप में यूज़ करके यह option बना सकते हो तो वन्डिरी एमीन को ही common name में शिफ्ट बेस बोलते हैं यह दोनों option ही सेम है तो बिटा बीकांसर भी QS आएगा और C कांसर भी QS आना चाहिए normal condition में क्योंकि आपकी NCRT में fundamental देरका है कि वन्डिरी एमीन से जो बनता है उसे shift-based भी बोलते हैं और इमीन गलती करने हैं आपन कुछ या shift-based किसको बोलते हैं गलती जा अमोनिया से बनता है इमीन यहां पे गलती यह हो रही है अमोनिया से बनता इमीन तो इमीन तो option ही नहीं है इसका नहीं के अंदर 1 डिरी से shift-based 2 डिरी से इन अमीन मेरे साब से यह answer ही नहीं आना चाहिए वो तिरी तो भाईया यह तो गड़बड़कर रखिये इसका answer simple सा आएगा यह वंडरी अमीन का answer shift-based तो बटा इसका एक answer क्या आना चाहिए आर आना चाहिए बी का answer क्यों आना चाहिए और डी का answer पी आना चाहिए इसमें एक जो एस option दे रखा ना वो एस option नहीं आना चाहिए तो एक जल्दवाज में गलती होती है अमोनिया से इ इमीन बनता है तो इमीन तो अमोनिया वो तो ही नहीं इसमें simple एक करबन जो दे रखा तो पक्का यह क्या बनेगा बोलो co2 तो यह आपका option हो गया सीधा सा सीधा यह देखा अब तुक्का विबारों के से सेट होगा क्योंकि बेटा यहाँ अवेलेबल करवाते तो दो co2 बाहर निकलती चेक करना पड़ेगा यहां करवाते तो co2 बनता इ यह option यह दोनों चेक करके सेट कर पाने कि आमको टैमिललकाइन जैसा कोई कंपाउंड सी जिसके त्रूं हम अगर कुर्चे रोग करें तो कि टॉन बना सकें और अगर क्यों करें तो co2 co2 हम अश्या टैमिनल गेस से बनती है फ्री फोगट के नमबार करें तो अपने पिछले में पढ़ा दिया काबसी की बात करें अब उसमें क्या पूछा है यह हाइडो काबन जिसका मोलकेवेड के इतना है वो लो 68 ठीक है मोलकेवे 68 दे रखा ठीक है करेक्ट स्टेक्मेंट अब अब यह अपने वाड़ा कुर्चे रोव रिक्शन कर रख गया और तीन और तीन छे साथ आठ नो अच्छा गलती के तीन तीन चेशाथ नो दस हो गया और यह आपका ऑक्सिजन कितना हो गया विया 16 त्वेल फाइवजा 60 60 प्लास यह हो गया 10 और यह हो गया आपका 16 अच्छा उसने ए पूछा तो एक का मतल मुझे तो यह निकालना था तो इसकी जरूरती नहीं पड़ेगी मेरे साब से बचलो निकाल दिया तो बात कर लेते हैं छे साथ और यह 886 इसका विटा आना चाहिए था ठीक है सी रिएक्पिस फ पॉस्टिव आना चाहिए था और सीज एल्डी अगलत बात है मिठाल की तो परफेट आंसर इस बोंबे कोई इस्व नहीं होगा मेरे साब से बढ़ोगे तो सबस्क्राइब कर रहा है को सबस्क्राइब का में के पूछा है खुन मत जला के मतलब यह रहा तो मैं उदर देख अगले कोशन में अगली बात करेंगे ठीक है अगले कि अब बात करिए पेले क्या पूचा जी प्रोडक्ट की बात तो जी आपका ऑक्षन यह रहा क्या दिया भी आप पीएच एम जी ब्यार यहीं दे रखा तो भी यह हम सोच सकते हैं यहीं पर ओएच यहां पीएच बना लो आगे एश्चू सूफोर दिया है तो भी संब्क्रोड के लाई इस मसें ब्चैट करोगे इसका मतलब यहां पर क्या आएगा बोलों यहां पर क्या पीएच प्यशा जी सिंपल पूचा जी सिंपल पूचा जी सिंपल यहाद नहीं कि ए सिंपल फिर एवन किया फिर इपोक्साइड मेटा क्लोरो परोक्सी बेंजों किसी कुछ लोगों को अभी तक याद नहीं है जबकि बेटा अब तक रियेजेंड याद हो जाने चाहिए थे तो बहुत सिंपल सा अंसर था इस कानी के लिए ओके देखिए और यहाँ पूचा और यहाँ पूचा और यहां बोला ब्रोमीन सिशन करने पर मिक्चर अफ्ट्व टूडिफरेंड मिजो कमपांग्ड देखो एंग्टी आपको इस पता कि यह सिंपल एंटीडीशन होता है और ट्रिक सिंपल होते हैं A-T-A-E, CIS-Anti-Trio, Trans-Anti-Erythro, चुकि वह बोला है, Mixture बनड़ा है, तो पक्का 3-O हुआ, और 3-O का मतलब CIS हुआ, CIS का मतलब CIS जून लो, तो भाईया, Trans खतम हो गया, बचे दो Option CIS, क्या होना चीए, Optical Inactive, इसका मतलब Happy Birthday हो रही है, तो POS रही है, बस ओगया सोल, क्योंकि कि यहां पर नहीं आ सकती तो बस सीधा सा बनाता मीजो कंपाउंड है और जब हम इसके अंदर डायल बनाएंगे तो याद करो ब्रोमिन जोड़ेंगे तो वेज देश भी आएगा देश वेज भी आगा दो अक्षिन बनेंगे सिंपल डॉन्ट भी हाइपर पूछाने तो क्यो कोशन यह था यह रहा वो कंपाउंड जिसके हम एक ही बात कर रहे हैं इस एकों में उधर लेकर आता हूं ताकि हम समझ सके कि हम क्या करना चाहते हैं तो बहुत सिंपल सा फंडा है आपका एक कंपाउंड कुछ इस तरह का होना चाहिए यहां पर ऐसे वेज वेज मेंशिन कर रखा है आपने क्या किया और यहां पर कर लिया हैपी बड़े तो ध्यान रखना यह मीजो वाला कंसे वां टू थ्री अगर यह आर आ रहा है तो यह होगा तो यानि एक तरीके से हमारे पास में दो कंपाउंड बन गए एक आर वाला बन गया और एक हैसा एस वाला बन गया पिर आपने जब उस पर उग्जाइम जोड़ा उग्जाइम का मतलब जानते हो ना एन एस टुए से वाटर को इवोल करो जब वाटर को आपके पास यहां पर ऑक्शन आएगा कुछ इस तरह से यह आपका एक दिके से कायल सेंटर और यहां पर आपके पास एक पाई-बॉंड जो सिस्टांस दो सकती थी और उधर से कॉमदिशन में आरवी आ रहा है और एस भी आ रहा है तो भी आ काल सेंटर के दो पाइबोन के दो कन्फर्म आप कहां से क्या आना चाहिए चाहरा आना चाहिए ठीक है सिंपल फंडा अगला जो कोश्चन के सामने अवेलेबल है उस कोश्चन के अंदर अपन ये देखें क्या करना है बाई तो लिखा एक यह का अपके पास अवेलेबल है सायनो बेंजीन से बन जाएगा हमको पता है कि स्थी Mgbr की रियक्शन जब आप किसी सायनो बेंजीन से करोगे तो बहिए अप उनको पता है आप उनको आंसर क्या मिलेगा पी ए सी यह कौन बना भीया यह आपका बना प्रोड़क्ट भी दी ऑल्सों के व्टें तो बी अगर यह है तो समझ आपका यह और सम अब कर लिए आप कांसर आजाएगा जो जी आई एंड इंड डीकलराइस ब्रॉमिन वोटर बी ओंड इस सेलीनियम उक्साइड प्रोड्यूस सी और मैं पता भी का जब हम सेलीनियम उक्साइड से करेंगे तो भी हमको यहां पर मिलेगा अब क्या पूछा है इसका कर ट्रांसफोर्म बना लेते हैं यह आपका हो गया ट्रांसफोर्म अब क्या किया है उसको करने पर अपनको बता है चुकि यह कौन सा डिशान है रेस्ट मिश्च बनना चाहिए कब बनना चाहिए हाइडोजीनेशन तो हम आट्रिक को यादो तो सी बी एस सी टी एस टी ट्रांसीन थ्रीयो यह सही बात थ्रीयो बनेगा यह कैन बी प्रिपेड बाइविटिक रियक्शन अगर मैं इसी को पंगा होगा आपके पास यह ओप्शन पहले से मेंशन है पी एच के रूप में और विटिक के थ्रू भी हम लोग यही फंडा यूज करते हैं यह आपका माइनस ही पी पी एस टी प्लस अटेक करके बौन को ब्रेक करेगा विटिक का मतलब क्या वो मैं समझा देता हूं आप को विटिक का मतलब यह कि सही में यहां आपके पास अवेलेबल है पी एस टी यहां पर अवेलेबल है सी एस टी पी एच और यहां आपके पास अवेलेबल है पी एस टी विटिक के नाम का मतलब यह प्लस और यह माइनस निकलोफलिक एडिशन कीजिए निकलोफलिक एडिश तो यह आपका पीएच पीएच यह आपने यहां पर एक complex create कर लिया जिसको heat करने पर हम क्या कर सकते थे इधर से इधर इधर से उधर ताकि यहां पर बन जाए PPSC और यहां बन जाए इस तरीके से double bond यह आपका option बन चुका है इसी कहानी के अंदर ठीक है यह भी सही है और टीटमेंट विद पर एसीड फोलो बाइडोसीश ट्रांसफोर में प्रोड्यूज रेसिमिक चाहिए अगर यह कहान इधर रखी है और आप परोक्सी एसीडिक आपका यह रियक्शन करेंगे तो क्या होगा बहिए अगर हम ट्रांस के थूए रियक्शन करेंगे जैसे यह अगर आप इसको ट्रांस के थूए करना चाहते हैं और तब आप क्या करोगे तो ट्रांस के थूए करोगे तो आपके पास यहां पर क्या आजाएगा एक डेश आएगा उस समय देखो ध्यान सा सी यो यह सार यह वह हो जाएगा मीजो प्रेक्टिली पॉसिवल नहीं है करेक्ट अब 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 अपना बी ऑक्षिन क्या है था हम सब जानते हैं अपना बी ऑक्षिन आ गया पी एस सी ओ सी थी बिकोज अपने सान अब एंजीन से इसको प्रोड्यूस भी किया था अब विच इस नोट करेक्ट गिव आईड़ोफॉम सही बात है और यह आपका अंस पूछा था नोट तो यह नहीं दे सकता है और अगर मैं इसके साथ वाल किशन की बात करूँ तो भाईया अप उनके पास यह जा जाना चाहिए तो कुल मिला के किटॉन मिथाल किटॉन या फिनाल किटॉन जैसे एक्जामपल किसी भी हाल में तो यह प्रेक्टली पॉसिवा नहीं है देखिए अगला जिए आपके सामने अवेलेबल है क्या पूछा बिटा विच इस नौट करेक्ट अब आपको बता दूं सी क्या ऑप्शन था तो अपनने बी क्या बनाया था याद करो बी बनाया था पीए सी ओ सी और जब हम सेलीन मॉकसा के साथ रेक्शन करेंगे तो यह आपका बन गया पीए सी ओ सी हो चो क्या बोला है नौट पूछा है और इसकी रेक्शन ने बीएच फोर से करते हो तो हमको पता है कि हम यहाँ पर डायोल बनाएंगे अगला क्या लिखा रेक्शन रेसिमिस्टर और कार्बॉक्सलिक एस अप्टेंड यस वो पास यहाँ ओएच यहाँ सी हो चुछ यह आपका हाइड़ शिफ्ट हो जागा एक से बेंजालिक एसेड री एरेंग्मेंग्ट इट गिवस्टोलन टेश यहाँ सेल्डियक देगा एक के टेक पार इन एल्डोल कंडेंसेशन बिटा एल्डोल होने की क्या शर्त होती है कंप हो आप शेंट हमान आपके यहाँज सेट इसका हुआ अपको SM3 यहाँज़ इंड़ एसके यहां थाल ट्राइब फ्लॉर देड निकाल दो आटेकरके बाहर निकालोगे तो तो यह थांपूल में हूगी ओगी और आपके पास यहां प्ले 기자 ineffective funciona पूछा क्या दिमाग मत लगाओ अपना अंसर आ गया यह पूंका अंसर हो ना ची बिकोज कोई ऑप्शन सेट नहीं हो रहा फिर आगे क्या लिखा हुआ है रिएजेंट एक्स अलोंग विद जेनल इटिंग प्रोड्यूज कंपाउंड भी वीच ओन हाइड्रोलिस इसके थू कुछ ऐसा रिएजेंट हमने यूज किया ठीके एक्स कैसा यूज किया कि ऐसा कंपाउंड बने जो मुझे एसीड देने का मतलब यहां सानेड होना चाहिए यह गेम सेट हो रहा है विओन ट्रिटमेंट विद ओरेंज मेटलिक वाइफ फोलो बाइफ हाइड लेसिस प्रोड्यू सी बेजंद अबाव पासिंग अटेम संतिंग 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 यह तो सब्सक्राइब यह अपना अंसर क्या रहा है बॉम्बे के लिए आ ओके यह इस क्या दे रहा है कि A on treatment with reagent X along with gentle heating produce a compound B which on hydrolysis can produce an acid B on treatment with an orange metallic Y followed by hydrolysis produce C बेजंद अबाव रियक्शन वह इस कानी को समझाओ पहले तो B से क्या बद बी को gentle heating करनी है अब आपको पता है MR को gentle heating करने प्रमेश वाटर बाहा निकलता है और अगर वाटर बाहा निकलेगा तो अपन कांसर क्या आएगा बच्चे cyanide आएगा तो practically कोई option amide तो था ही इससे cyanide बना देखुद दिमाग लगाओ कभी भी hitting करने से न तो carbon बढ़ता है और न एमीन बनती है तो common सी बात है सी यो हट नहीं सकता तो simple answer आपके पास को option मेच ही नहीं खा रहा आपको Bombay answer देना चाहिए के देखिए अगला option जिसमें आपसे पूछा गया है इस कहानी में यहां तक अपन आ चुके थे तो अगला पूछा एक्स क्या होना चाहिए तो बहुत हाइडेटिंग एजब्स और इनोगनी फेलेटिंग के साब से डि हाइडेटिंग का एक्जामपल होता पी फूर ओटेन तो आप पडूरो टेन जो भी ऑप्शन अवेलेबल होगा उसके इसाब से यह P2O5 के नाम पर भी यूज कर से तो सिंपल सी इन्फोर्मेशन है रट्राफिकेशन के नाम पर अगला पूचा वेंड सी स्टीटे विट पर बेंजोईक एसीड इट विल प्रोड्यूज देखे क्या लिखा है अब प्रोड्यूज अपर भी यह आपका आंसर यहां पर क्या आ सकता है बी ओन रियक्शन विट ओरेंज मेग टेलिक तो अपने यह बोलेंगे कि बी क्या हुआ भी या आपका ओप्शन आजाना चाहिए कि इस कहानी के अंदर बनाना है यह मुझे लग रहा है कुछ तो कुछ एक लाइन मिस कर दी अक्चुली एक आपको यह दे रखा है ठीक है ओरेंज मेक्टेलिक का मतलब यह कि आपके पास है ओल्रेडी सी एफ्ट्री सी एन अब आपको जोड़ना यह है तो अफकोर्स ऐसा कोई गिगनाड टाइप होना चाहिए जो इस पर अटेक करें और इसको किटोन यानि सी में कनवर्ड करें ठीक है तो यहां पर यह ज पूचा केटों तो किटों तो बन गया तो यह रहा अब परोक्सी बेंज हम आपको पता नցक मांस निया हूता है यह प्लस और माइनस पर प्लस तेक और मायनस तेक करोगे तो ओं मायनस यहां कि बनेगा CF3 यह आपका बलकी ग्रूप है यह आपका O, O, C, O, P, H, A driving force सबसे अच्छा डोनर से शिफ्ट कर देना यानि आपको S10 मिलेगा टर्शी बुटायल की ओर टर्शी बुटायल की ओर S10 मिलेगा देख सो यूर आंसर इस A तो सिंपल सा फंडा है सकानी के अंदर आप इस वामिट को यूज करते हैं और आंसर की रूप में पूछा था परसे क्या प्रोड्यूस होगा तो अफ्कोर्स ए ओप्शन हाना चाहिए ठीक है देखिए अगला कोश्ण के सामने है जो श्टेक्में दिया हुआ है वह बेंजल याइड भी इस कहानी के अंदर आप जब यह कहानी करते हो तो आपके पास यहां पर क्या बन जाता है जिसके तुछ आपको आंसर देना होता है अब क्या पूछा गया है तो बेंजल याइड यहां पर बना सकते हो और आप यहां पर बना सकते हो ठीक है बोथ नाइटल और इसनाइटल नाइटल पॉसिबल वेन एसन रियक्ट वित कावल नहीं पेटा नाइटल तो बन जाएगा पर आईसो नाइटल पॉसिबल नीए बिकोज अमजन नुकल फाल अवैलेबल है अटेक करने साथ सी की और से होती एन की और से पॉसिबल नहीं है नहीं तो रिवर्स मर के बहार निकल जाएगा तो इस चेक में नमबर वन सही आरा टू गलत आ रहा है इसका मतलब यह आप कांसर आना चाहिए सिंपल कि देखिए अगे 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 सामने क्या पूछा है अगर आप एक्षिन कर रहे हो तो याद को अटेक करोगे ओमारी वर्स इस ए गुड लिविंग गुरूप और गुड लिविंग गुरूप है तो बेटा आपके पास सी योज बनेगा सी सी एल्टी माइनस ब आपको यहां पे आपका पूरी तरह से आपका OE2 का सब्जेक्टी पैटन खत्म होता है I hope आपको इससे कुछ फायदा मिले कुछ सजेशन मिले कुछ थॉर्ट पॉसेस अच्छी डेवलप हो ओके तो बेश्च आफ लख एव गुड डेव बाई